Debt Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, लेकिन Debt बहुत बोरिंग लगता है। सुना है कि Debt Mutual Fund FD से बेटर रिटर्न देता है, लेकिन समझ नहीं आता Debt Mutual Fund बिल्कुल भी। घबराइए नहीं, यही आपके लिए बेस्ट फोरम है। सिंपल सरल लेमैन भाषा में हम Debt Mutual Fund को कवर करेंगे। इस वीडियो को हमने चार पार्ट्स में डिवाइड किया है। पहले पार्ट में Debt Mutual Fund होते क्या है, debt versus mutual fund versus fixed deposit. Third part में हम लोग डिस्कस करेंगे debt mutual fund versus investing directly in bonds, और फिर बात करेंगे अगर Debt Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करना है तो एक Debt Mutual Fund है, दूसरा Debt Mutual Fund है, दोनों को कंपेयर कैसे करें, दोनों की वैल्यूएशन में क्या-क्या फैक्टर्स को हम देखेंगे, Duration वगैरह ये सब चीजें। सो ये हो गए चार पार्ट्स। बहुत कुछ करने को है, जल्दी स्टार्ट करते हैं, पर सब्सक्राइब करना इस चैनल को मत भूलिएगा। सो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं, वो है Debt Mutual Fund होता क्या है। सो Mutual Fund में एक फंड मैनेजर या Mutual Fund कंपनी बहुत से लोगों का पैसा पूल करती है, इकट्ठा करती है और फिर उसको इन्वेस्ट करती है। अगर वो इक्विटी Mutual Fund है तो वो शेयर्स में इन्वेस्ट करेगी, अगर वो Debt Mutual Fund है तो या तो वो गवर्नमेंट बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करेगी, कॉर्पोरेट बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करेगी, या फिर किसी मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट में इन्वेस्ट करेगी। अब ये तीनों क्या होते हैं? जो हमारा गवर्नमेंट बॉन्ड हो गया, मतलब कि सरकार गवर्नमेंट को बोरो करना होता है पैसा क्योंकि उसकी खर्चे ज्यादा है, इनकम कम है, तो वो जनता से पैसा बोरो करती है और उसके लिए जो इंस्ट्रूमेंट इशू करते हैं उसे कहा जाता है बॉन्ड्स। और बॉन्ड्स में आपको अनलाइक FD कूपन मिलता है, which is like a interest rate. So bonds में इंटरेस्ट रेट को हम कूपन बोलते हैं, आप कह सकते हो। उसके बाद आता है कॉर्पोरेट बॉन्ड्स, मतलब कि अगर मैं कंपनी हूं, मुझे पैसा चाहिए, एक ऑप्शन है कि मैंने इक्विटी शेयर्स इशू कर दिए जिससे मैं लोगों को अपने प्रॉफिट में हिस्सेदार बना रही हूँ, ओनरशिप बेच रही हूँ। सेकेंड ऑप्शन है मैं लोन लूँ, लोन मैं बैंक से भी ले सकती हूँ, नॉर्मल जनता से भी ले सकती हूँ। नॉर्मल जनता से लेने के लिए मैं जो इंस्ट्रूमेंट इशू करूंगी उसे कहा जाता है कॉर्पोरेट बॉन्ड्स। तीसरी चीज आती है money market instrument. Money market instruments वो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं जो जिनकी मैच्योरिटी लेस देन वन ईयर होती है, जैसे कि ट्रेजरी बिल्स, जो अगर सरकार को एक साल से कम के लिए लोन चाहिए तो आरबीआई इशू करता है on behalf of the government. जैसे कि सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट्स, अगर बैंक्स हैं वो FD इशू करने के बजाय आपको सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट इशू कर देगी। फर्क यह है कि FD तुड़वाने के लिए आपको वापस बैंक के पास, इशूअर के पास जाना पड़ता है, जबकि सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट को आप ओपन मार्केट में, सेकेंडरी मार्केट में बेच सकते हो, किसी और को अगर जरूरत है वो आपसे खरीद सकता है, आपको वापस बैंक के पास नहीं जाना। सो वो कॉर्पोरेट आपका सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट हो गया। इसी तरह से कमर्शियल पेपर्स होते हैं, कॉर्पोरेट्स को एक साल से कम के लिए लोन चाहिए तो वो कमर्शियल पेपर्स इशू करते हैं। ये सब एग्जाम्पल्स हो गए हमारे मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स के। तो इन तीनों में से किसी भी इंस्ट्रूमेंट में जो वो फंड है, Debt फंड है, वो इन्वेस्टमेंट कर सकता है। अब आते हैं debt mutual fund versus fixed deposit. पहला डिफरेंस है रिटर्न्स का।
FD में आपको इंटरेस्ट मिलता है और अपना Debt Mutual Fund के अंदर कैपिटल गेन से आप जनरली पैसा कमाते हो। डिफरेंस, FD आपने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किया, आपको हर साल छह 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 परसेंट का ब्याज मिल रहा है। जितना आपको इंटरेस्ट मिल रहा है वो आपकी इनकम में ऐड हो जाएगा और उस इनकम पे आपको अपने एग्जिस्टिंग टैक्स स्लैब के हिसाब से टैक्स सरकार को देना पड़ेगा। लेकिन Debt Mutual Fund में आपने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए और आप उसको तीन साल तक अगर मान लीजिए होल्ड कर पाए और तीन साल के बाद आप जो यूनिट्स आपको मिले थे Mutual Fund में वो आपने बेचे, तो जो आपने बेचा, यूनिट्स को बेचा है और तीन साल के बाद बेचा है, इसीलिए वो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कहलाया जाता है। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन में आप जो है इंडेक्सेशन का मतलब इन्फ्लेशन का फायदा उठा सकते हो। तो उसमें जो भी आपका रिटर्न होगा वो इन्फ्लेशन एडजस्ट करके, मतलब महंगाई की वजह से जो आपका एसेट का, जो आपका पैसे की वैल्यू कम हुई है, वो एडजस्ट करके आप उसके ऊपर जो है टैक्स गवर्नमेंट को दोगे। मतलब मान लीजिए आपने एक लाख रुपया इन्वेस्ट आज किया है, चार सालों के बाद इन्फ्लेशन की वजह से हम कहेंगे कि उस एक लाख रुपए की कीमत है एक लाख दस हजार रुपए मान लीजिए, और आपने उसको एक चालीस पे अपने यूनिट्स Mutual Fund के बेचे हैं चार साल के बाद, तो ये जो एक आपका जो कॉस्ट प्राइस है वो एक लाख नहीं एक लाख दस हजार रुपए काउंट होगा। आपका गेन तीस हजार रुपए हुआ। तीस हजार के ऊपर long term capital gain twenty percent plus cess वगैरह मिलाकर आपका जो है इंटरेस्ट, जो आपका टैक्स है वो कटेगा, जो FD से एक्चुअली में बहुत कम होता है। सो ये आपका बेनिफिट हो गया रिटर्न्स के अंदर। सेकेंड डिफरेंस है FD और Debt Mutual Fund में, वो है हमारा रिस्क फैक्टर्स का। FD कम रिस्की होती है as against debt mutual fund, जहाँ पे गवर्नमेंट सिक्योरिटीज के अलावा वाले जो हमारे Debt Mutual Funds हुए। FD के अंदर आपका एक जो रिस्क होता है जिसे कहा जाता है क्रेडिट रिस्क। दैट मींस मैंने एक बैंक में FD कराई और वो बैंक फेल हो गया, चांसेस बहुत कम है अनलेस आप ज्यादा इंटरेस्ट के चक्कर में किसी छोटे मोटे कॉर्पोरेट बैंक के पास जमा करा, मैं रिस्पॉन्सिबल नहीं हूँ, बट अच्छा खासा बड़ा बैंक रातों रात फेल नहीं होते। और एनीवेज पांच लाख तक का सबके पास इंश्योरेंस बैंक्स में प्रोवाइडेड है। लेकिन Debt Mutual Fund में मैंने एक Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट किया, उस फंड मैनेजर ने अलग अलग कंपनीज के डिबेंचर्स में, बॉन्ड्स में इन्वेस्ट किया और वो जो अंडरलाइन कंपनी थी वो फेल हो गई, डिफॉल्ट मार दिया, टाइम पर पैसा नहीं दे पाई, तो मेरा उसकी वजह से Mutual Fund का जो नुकसान है वो मेरा नुकसान होगा, उसको क्रेडिट रिस्क बोलते हैं। सेकेंड रिस्क जो हमारा Debt Mutual Funds में रहता है और बॉन्ड्स में रहता है as against a fixed deposit, वो है इंटरेस्ट रेट का रिस्क। मैंने एक FD कराई, छह परसेंट मुझे इंटरेस्ट मिल रहा है अगले पांच सालों तक। अगर तो मैं पांच साल तक उसको होल्ड कर पाई तो छह परसेंट मुझे मिलेगा, मैं भी खुश, बैंक भी खुश, सब गवर्नमेंट भी खुश, क्योंकि उसको टैक्स मिल रहा है।
अगर मान लीजिए मुझे तीन साल के बाद पैसे की जरूरत पड़ गई तो आज ही मुझे पता है कि मुझे कितना इंटरेस्ट बैंक देगा तीन साल के हिसाब से और मुझे कितनी पेनल्टी चार्ज करेगा, तो मैं इन्फॉर्म्ड डिसीजंस ले सकती हूँ। लेकिन बॉन्ड्स में या फिर Debt Mutual Fund में इंटरेस्ट रेट का रिस्क रहता है। मैंने किसी बॉन्ड में इन्वेस्ट किया, छह परसेंट का कूपन है, तीन साल के बाद मुझे पैसे की जरूरत है। जब मैं पैसा लेने गई उस समय हो सकता है मार्केट में इंटरेस्ट रेट्स बढ़ गए हैं। मान लीजिए उस समय जो बॉन्ड्स में आप खरीद सकते हो वो आठ परसेंट का रिटर्न दे रहे हैं, तो भाई कोई मेरा छह परसेंट वाला बॉन्ड क्यों खरीदेगा, वो आठ परसेंट के उसके लिए बॉन्ड के लिए जाएगा। लेकिन अगर मुझे बेचना ही है तो वो कहेंगे कि ठीक है आपने सौ रुपए का खरीदा था, हम सौ रुपए का नहीं उससे थोड़े से कम प्राइस में खरीद लेंगे। तो उसके केस में हो सकता है मुझे अपने प्रिंसिपल से कम प्राइस पे अपने बॉन्ड को बेचना पड़े और प्लस अनसर्टेनिटी है, तीन साल के बाद इंटरेस्ट रेट्स कैसे रहेंगे ये मुझे नहीं पता। अनलाइक अ Fixed Deposit जहां पर मुझे पता है कि मेरे को अगर प्रीमेच्योर विड्रॉल कराना पड़ा तो मुझे कितना इंटरेस्ट मिलेगा। सो ये सेकंड डिफरेंस हो गया हमारा FD वर्सेस जो हमारा Debt Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट है, that is the risk scenario, risk को हम समझते हैं। ये हो गया हमारा second part of the video. Third पे आते हैं। जैसे अगर मुझे इक्विटी में इन्वेस्टमेंट करनी है, शेयर्स डायरेक्टली खरीदने हैं, तो मैं डीमैट अकाउंट खरीद कर खोल कर वहां पर शेयर्स खरीद सकती हूँ। मान लीजिए मुझे बॉन्ड्स में डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट करनी है तो मैं कैसे कर सकती हूँ? पहली ऑप्शन है मुझे गवर्नमेंट बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट करनी है। याद रखिएगा गवर्नमेंट बॉन्ड्स डायरेक्टली मैं खरीद रही हूँ, सुनने में बहुत अच्छा लगता है, लेकिन वो मुझे इन्फ्लेशन के आसपास का ही रिटर्न देंगे, उससे ज्यादा नहीं देंगे। तो बॉन्ड्स में मैंने गवर्नमेंट बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करना है तो आरबीआई की एक वेबसाइट पर जाकर आपको रिटेल डायरेक्ट करके एक ऑप्शन मिलेगा। आप रिटेल डायरेक्ट में अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हो और गवर्नमेंट बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, जिसमें आपको कूपन या आपको जो है आ, इन, मतलब इंटरेस्ट या कूपन मिलेगा। सेकेंड ऑप्शन is अपना डीमैट अकाउंट, अपना ट्रेडिंग अकाउंट खोलिए। ट्रेडिंग अकाउंट के अंदर आपको एक टैब दिखेगा फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट्स, उनको देखिए कि कौन से कॉर्पोरेट बॉन्ड्स या कौन से गवर्नमेंट बॉन्ड्स सेकेंडरी मार्केट में बिक रहे हैं और उस हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। वहां पर फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट्स में आपको बॉन्ड्स ऑप्शन दिखती है और दूसरी दिखती है NCDs which is non convertible debentures. मतलब डिबेंचर्स भी एक तरह से जो कंपनी है उनको पैसा चाहिए तो या शेयर्स इन्वेस्ट करेंगे या वो डिबेंचर्स भी इशू कर सकते हैं और आप वो एनसीडीज को खरीद सकते हो मार्केट प्राइस पे, डिपेंडिंग ऑन कि वो कौन से कितने पे इशू हुआ था कूपन पे और अभी फिलहाल इकोनॉमी में क्या इंटरेस्ट रेट चल रहा है, plus the credit rating of the company. So directly invest करने में वर्सेस Mutual Fund के थ्रू इन्वेस्ट करने में क्या डिफरेंस है? पहली चीज, अगर मैं डायरेक्टली बॉन्ड खरीद रही हूँ तो मेरा एक ही बॉन्ड खरीद पा रही हूँ, जिसकी वजह से मेरा कंसंट्रेशन रिस्क होता है। लेकिन जब मैं Debt Mutual Fund में इन्वेस्टमेंट करती हूँ तो वो Mutual Fund अलग अलग बॉन्ड्स में इन्वेस्टमेंट करेगा, मुझे एक डाइवर्सिफिकेशन मिल जाएगा जो मैं कम प्राइस पे ज्यादा डाइवर्सिफाई कर सकती हूँ with the help of debt mutual fund. Second benefit रहता है एक्सपर्ट का। मुझे नहीं पता कि इंटरेस्ट रेट मूवमेंट की वजह से मेरी बॉन्ड की प्राइस का क्या फर्क पड़ेगा, कौन रोज बैठकर उसको कैलकुलेट करेगा, मेरा रोज का काम तो है नहीं, I am sure मैं कुछ और भी काम करती हूँ तो। लेकिन जो फंड मैनेजर है उसके पास यही काम है कैलकुलेट करने का कि इंटरेस्ट रेट ऊपर गए तो जो मेरे अंडरलाइंग बॉन्ड्स हैं उनका क्या इफेक्ट होगा, उसी तरह से खरीदने और बेचने का वो काम कर सकते हैं, समझ सकते हैं। सो ये हमारे पास हो गए Debt Mutual Fund में इन्वेस्ट करना वर्सेस डायरेक्टली बॉन्ड में इन्वेस्ट करने का बेनिफिट और प्रॉब्लम्स। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट पार्ट। मेरे पास एक Debt फंड है, मेरे पास दूसरा Debt फंड है, मैं दोनों को कंपेयर कैसे करूं, कौन से फैक्टर्स हैं जो मैं देख सकती हूँ। पहली चीज ऑफ कोर्स याद रखिएगा, एप्पल्स को एप्पल्स के साथ ही कंपेयर किया जा सकता है, एप्पल्स को ऑरेंजेस के साथ नहीं कंपेयर करना चाहिए। तो अगर मेरा Debt Mutual Fund है उसको मैं इक्विटी Mutual Fund से नहीं कंपेयर कर सकती, दोनों के एसेट क्लास डिफरेंट है, दोनों का पर्पस डिफरेंट है, आपका टाइम होराइजन, आपका जो भी फाइनेंशियल गोल है उस हिसाब से आप दोनों को कंपेयर करो और उस हिसाब से देखो। दूसरी चीज, एक Debt Mutual Fund जो कि ओवरनाइट है, जो एक दिन के दो दिन के इंस्ट्रूमेंट्स में इन्वेस्ट करता है, वर्सेस एक Mutual Fund जो लॉन्ग Duration फंड्स में इन्वेस्ट करता है, बॉन्ड्स में इन्वेस्ट करता है, ऑब्वियसली दोनों अलग हैं। uh, मैं एक Debt Mutual Fund जो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में सिर्फ इन्वेस्ट करता है, गिल्ट कहा जाता है उनको, गिल्ट, गिल्ट जो Mutual Funds हैं, Debt Mutual Funds हैं, versus let's say credit risk funds, जो कंपनीज जिनका डबल ए से कम रेटिंग है, ऐसी कंपनीज में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, वो वाले Debt Mutual Funds को आपस में कंपेयर नहीं कर सकती। पहली चीज, दोनों के रिटर्न में फर्क होगा। अगर कम रेटिंग वाली कंपनी मार्केट में बोरो करने के लिए जा रही है, ऑब्वियसली वो आपको ज्यादा इंटरेस्ट रेट देगी, लेकिन वो रिस्की है। याद करिएगा कि वो आपके पास इसलिए आ रही है हाई इंटरेस्ट रेट पे क्योंकि उनको शायद बैंक से बाकी लोग जो भी है लोन नहीं दे रहे हैं। सो आप क्रेडिट रिस्क ले रहे हो, वो देख कर लेना पड़ेगा। तो दोनों को आप अंडरलाइंग इन्वेस्टमेंट क्या है, किस चीज में वो लोग Mutual Fund इन्वेस्ट कर रहे हैं, तो पहला डिफरेंस तो यही होगा। उसके बाद मान लीजिए मैंने दो फंड्स को पकड़ा जिनका अंडरलाइंग सेम है, दोनों सेबी की कैटेगराइजेशन के हिसाब से, सेबी ने 16 कैटेगरीज दी हुई है Debt Mutual Fund में। सो सेबी की कैटेगराइजेशन के अंदर मान लीजिए दोनों डायनेमिक बॉन्ड फंड आते हैं। डायनेमिक बॉन्ड फंड मतलब कि जो फंड मैनेजर है वो अलग-अलग Duration के बॉन्ड्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकता है, जैसे हमारे फ्लेक्सी कैप फंड्स होते हैं इक्विटी के अंदर।
तो दो डायनेमिक बॉन्ड फंड है, एक एक फंड हाउस का, एक दूसरे फंड हाउस का, दोनों को कैसे कंपेयर करेंगे? सिंपल चीज है, मैं रिटर्न देख सकती हूँ, बट रिटर्न हमेशा अकेला नहीं देखना चाहिए। हमेशा याद रखिएगा रिटर्न का दूसरा साथी आता है रिस्क। तो हम चार फैक्टर्स हैं जिनमें Debt Mutual Funds को देखते हैं। पहला फैक्टर आता है Duration. Duration मतलब कि उस जो अंडरलाइंग इन्वेस्टमेंट है उसका Duration क्या है। Duration मतलब मान लीजिए मैंने एक गवर्नमेंट बॉन्ड है थर्टी इयर्स का इशूड है, थ्री जीरो थर्टी इयर्स का, और मान लीजिए वो मुझे कूपन दे रहा है टेन परसेंट एनुअलाइज कूपन, साल में एक बार मुझे उसका इंटरेस्ट मिलेगा दस परसेंट के हिसाब से अगले तीस सालों तक। तो अगर मुझे उसका Duration कैलकुलेट करना है तो Duration थर्टी इयर्स नहीं आएगा, थर्टी इयर्स उसका डेट ऑफ मैच्योरिटी है। Duration होता है कितने टाइम पे मेरी जो इन्वेस्टमेंट है वो मुझे वापस मिल जाएगी। तो इस केस में दस, दस, दस रुपए मुझे फर्स्ट टेन इयर्स में मिलेंगे, तो दस साल के अंदर ही मेरा प्रिंसिपल मुझे वापस मिल जाएगा। सो that means कि इसका Duration टेन इयर्स के आसपास आना चाहिए। आसपास इसलिए क्योंकि बहुत क्रूड वे से मैंने आपको एक्सप्लेन किया है। असली में याद रखिएगा जो दस रुपए मुझे फर्स्ट ईयर मिले हैं वर्सेस दस रुपए जो मुझे टेंथ ईयर मिले हैं, उन दोनों की प्राइस डिफरेंट, वैल्यू डिफरेंट होगी because of time value of money, because of inflation and all those things. तो हम उसमें कैश फ्लोज देखते हैं, फिर उनको आज के इन्फ्लेशन या फिर आज के इंटरेस्ट रेट से उनको डिस्काउंट करते हैं, उनको वापस लेकर आते हैं और उस तरह से हम Duration कैलकुलेट करते हैं। बाय the way, जो मैंने आपको एग्जांपल दिया उसमें अगर आप एक्सेल में कैलकुलेट करोगे कि बॉन्ड ट्वेंटी फिफ्टी टू में मैच्योर हो रहा है, तीस सालों के बाद मैच्योर हो रहा है टेन परसेंट एनुअलाइज कूपन पे, तो आपका टेन पॉइंट थ्री सिक्स के आसपास आपको Duration मिल जाएगा। अगर दो फंड्स हैं सेम कैटेगरी में, सेमी कैटेगराइजेशन सेम है, तो वो वाला फंड जिसका Duration ज्यादा है वर्सेस वो फंड जिसका Duration कम है, ज्यादा Duration वाला फंड ज्यादा रिस्की है। क्योंकि याद रखिएगा Debt के अंदर जैसे Duration या टाइम होराइजन बढ़ता जाता है, हमारा रिस्क बढ़ता रहता है। मैं पूरे यकीन के साथ कह सकती हूँ कि एक साल के अंदर अंदर मिस्टर मुकेश अंबानी का रिलायंस इंडस्ट्रीज डिफॉल्ट नहीं करेंगे, लेकिन दस सालों में कुछ भी हो सकता है। तो जैसे ही टेन्योर बढ़ता है, interest rate risk, credit risk, वो सब बढ़ जाता है, Duration बढ़ जा अगर बढ़ता है तो। सेकेंड फैक्टर जो मैं देखती हूँ वो है modified duration. Modified duration debt funds में यूज होता है। सिंपल लैंग्वेज में it is a sensitivity of a bond for the change in the interest rates in the economy. मतलब अगर इंटरेस्ट रेट अपना वन परसेंट बढ़ता है तो इस बॉन्ड का रिटर्न जो है, यील्ड जो है, वो कितनी कम या कितनी ज्यादा होगी, उसकी सेंसिटिविटी को मेजर करता है, उसे Modified Duration बोलते हैं। मॉड जो है जितना हाई होगा वो फंड उतना ही रिस्की होगा। तो दो फंड्स हैं, रिटर्न ऑलमोस्ट सेम है, तो जिसका हाई Modified Duration है हम उसको अवॉइड करके कम Modified Duration वाले फंड में जाएंगे। सेकेंड चीज आती है किसी भी Mutual Fund में देखते हैं, वो है Average Maturity.
फंड मैनेजर के पास कॉर्पस या एसेट अंडर मैनेजमेंट जो लोगों का इकट्ठा किया, मान लीजिए सौ रुपया है, उस सौ रुपए को उसने पचास रुपए एक ऐसे बॉन्ड के अंदर डाला है जिसकी मैच्योरिटी लेट्स से टू इयर्स है, और पचास रुपए ऐसे फंड में डाला है, ऐसे बॉन्ड में डाला है जिसकी मैच्योरिटी वन ईयर है, तो उसकी Average Maturity क्या हुई? ये तो आसान है, मतलब one plus two is three divided by observation points दो हैं डिवाइडेड बाय टू, तो मेरा seven point sorry one point five आ गया। लेकिन ऐसे कैलकुलेट नहीं होता क्योंकि ऐसे बहुत ही रेयर है कि एक फंड हाउस है जिसमें फिफ्टी फिफ्टी उसने दो अलग अलग बॉन्ड्स में डाला हुआ है। आपको दिखेगा कि एक बॉन्ड में उसने टेन परसेंट पैसा डाला है, दूसरे बॉन्ड में ट्वेंटी, तीसरे बॉन्ड में थर्टी परसेंट, ऐसे करके पैसा डाला है। तो डिपेंडिंग ऑन कौन से बॉन्ड में कितना परसेंट पैसा डाला, उसका वेटेज कितना है पोर्टफोलियो के अंदर, कॉर्पस के अंदर, हम Average Maturity कैलकुलेट करते हैं। जिस फंड के Average Maturity ज्यादा है वो ज्यादा रिस्की है, जिसके Average Maturity कम है वो कम रिस्की है। बट ऑफ कोर्स ये डिपेंड करता है कि आपकी एक्सपेक्टेशन क्या है इंटरेस्ट रेट्स को लेकर। जैसे हम सबको अभी पता है कि जो दिसंबर में मॉनेटरी पॉलिसी आएगी हमारे आरबीआई की, उसमें दोबारा से और इंटरेस्ट रेट्स बढ़ सकते हैं। तो इसीलिए अभी मैं वैसे फंड्स में जाऊंगी जहां पर Average Maturity जो है वो कम है। अगर मैं एक्सपेक्ट करती हूँ फ्यूचर में कि आने वाले टाइम पे इंटरेस्ट रेट्स कम होंगे because of X Y Z reasons, तो हो सकता है मैं ऐसे फंड में इन्वेस्टमेंट करना चाहूँ जहां पे Average Maturity ज्यादा है। चौथा फैक्टर आता है Yield to Maturity. देखिए कूपन एक बहुत सिंपल सा स्ट्रेट फॉरवर्ड कंसेप्ट है। मैंने सौ रुपए इन्वेस्ट किया, उसमें मुझे छह परसेंट का कूपन मिल रहा है, छह परसेंट का रिटर्न मिल रहा है। बट मान लीजिए मैंने छह परसेंट वाला बॉन्ड पकड़ के रखा हुआ है और मार्केट इन इकोनॉमी में अगेन इंटरेस्ट रेट्स बढ़ गए, तो मेरा जो सौ रुपए का बॉन्ड कोई नहीं खरीदेगा क्योंकि उनको आठ परसेंट पे मान लीजिए और नए बॉन्ड्स मिल रहे हैं, तो मुझे सौ रुपए से कम में उसको बेचना पड़ेगा। अब मैं खरीद रही हूँ बॉन्ड और मान लीजिए सौ रुपए के फेस वैल्यू वाला जो उसकी किताबों में पहले कीमत थी, वो बॉन्ड मैंने नाइन्टी फाइव रुपीज का खरीदा है, तो उसमें जो कूपन है, जो इंटरेस्ट है, वो मुझे सौ रुपए के ऊपर सिक्स परसेंट मतलब छह रुपया ही मिलेगा, लेकिन मेरी यील्ड रिटर्न जो है वो बढ़ जाएगी क्योंकि अब मैं वो छह परसेंट डिवाइडेड बाई नाइन्टी फाइव करूंगी जो मेरी परचेज प्राइस है, rather than six divided by hundred जो एक्चुअली ओरिजिनल प्राइस थी। तो अगर मैं छह बाई नाइन्टी फाइव करूंगी तो मेरा यील्ड जो है वो ज्यादा आएगा। उल्टा है, अगर मैंने उसको ज्यादा प्राइस पे बॉन्ड को खरीदा है तो मेरा जो यील्ड आएगा वो कम आएगा। तो Yield to Maturity मतलब अगर जो भी बॉन्ड्स जो अंडरलाइंग फंड मैनेजर ने पकड़े हुए हैं उसके अंदर मेरी जो अगर मैं पकड़ी रहती हूँ टिल मैच्योरिटी तो मेरी यील्ड कितने बन रही है। ऑब्वियसली जिसका Yield to Maturity ज्यादा है वह वाला फंड मैं समझ सकती हूँ फंड मैनेजर ने अच्छी प्राइस पे वैल्यू इन्वेस्टिंग की है, अच्छे प्राइस पे उसने बॉन्ड्स उठाए हुए हैं, इसीलिए उसका Yield to Maturity ज्यादा बन रहा है। तो मैं ऑब्वियसली जिसका ज्यादा Yield to Maturity है वो वाला फंड प्रेफर करूंगी। हैविंग सेड that, रिक्वायर्ड है कि हम देखें कि दोनों फंड्स ने एक्चुअली में कौन सी कंपनीज के पेपर्स में इन्वेस्ट किया है। अगर हमें कंपनीज की थोड़ी नॉलेज है और हमें लगता है कि भाई मैं इन कंपनीज पे विश्वास नहीं करता, तो मैं क्वालिटेटिव एस्पेक्ट्स पे जाऊंगी रादर देन क्वांटिटेटिव एस्पेक्ट्स। यानी कि हो सकता है आपको इसमें डिस्ट्रीब्यूटर की जरूरत पड़े जो इन सब चीजों को समझता है और आपको अकॉर्डिंगली एडवाइस करेगा। But do look at the these factors which I have discussed, underline देखिएगा, उसका ऑब्जेक्टिव पढ़िएगा फैक्ट शीट के अंदर, Mutual Fund की जो फैक्ट शीट आती है मांगिए, पढ़िए कि वो गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में इन्वेस्टमेंट है या डबल ए से नीचे वाली कंपनीज में इन्वेस्टमेंट है। सिर्फ रिटर्न के पीछे Debt में भागना बहुत ही गलत है, क्योंकि Debt में हम इन्वेस्टमेंट करते हैं विद द पर्पस कि हमारा प्रिंसिपल जो है वो ठीक रहे, Debt में रिस्क लेने का सेंस नहीं बनता। सो, ये था एक मेरा थोड़ा सा लंबा video, but trying to explain the concept of debt mutual fund in layman terms. I hope you found this video useful. Please do let me know, and great to have you. Thank you so much for joining.